नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर दलबीर सिंह, आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों आज एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपके सामने Assistant Professor की वैकेंसी लेके, और ये लगभग 10 privateuniversity ऐसी हैं जिनके अंदर Assistant Professor की वैकेंसी निकली है। देखिए, एक कहावत कहते थे जब हम गवर्नमेंट जॉब में नहीं थे, मतलब प्राइवेट जॉब में थे, या फिर हम वेट कर रहे थे गवर्नमेंट जॉब में आने के लिए, तब कहते थे कि नौकरी ना सबको मिल जानी चाहिए, परंतु शुरुआत हमसे हो जाए। तो बस यही उम्मीद हम करते हैं कि सबको नौकरी मिल जाए। और ये मेरा मकसद ये है कि privateuniversity के अंदर भी बड़ा अच्छा स्कोप है कि Assistant Professor आप बन सकते हैं। हो सकता है वहाँ पे वर्क का बर्डन भी इतना ना हो और अच्छे खासे पैसे भी आपको privateuniversity आजकल ऑफर कर रही हैं। और कुछ यूनिवर्सिटी तो बेहद खास हैं, बेहद इंपॉर्टेंट हैं, बड़ी अच्छी हैं। उनका इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, उनकी सैलरी की बात करें, वो बेहद शानदार है। तो 10 privateuniversity हैं, आइए उनको जल्दी से देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी हैं और कहाँ पे आपको अप्लाई करना चाहिए। जो भी आपके नज़दीक पड़ती है या दूर भी आप पढ़ते हैं, कहीं भी जहाँ यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका, आप तुरंत वहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है Symbiosis International University, और ये पुणे के अंदर है, मतलब यानी कि इसका हेड ऑफिस पुणे के अंदर है। इसके और भी कई सारी ब्रांचेज हैं, जैसे मैं पढ़ रहा हूं यहाँ पे पुणे के अंदर है इसका हेड ऑफिस, नासिक, नोएडा, बेंगलुरु, हैदराबाद और नागपुर, यहाँ पे इनके अलग-अलग इनके इंस्टीट्यूट हैं, अलग-अलग इनके ऑफिस हैं। तो यूनिवर्सिटी कौन सी है, पहले नंबर पे हम देखें तो ये है Symbiosis यूनिवर्सिटी। सिम्बो, कहीं मैं इसकी स्पेलिंग मिस्टेक ना करता हूं, सिम्बोसिस, और इसका नाम है Symbiosis यूनिवर्सिटी। इसकी ओपनिंग डेट बता रखी है एक्चुअल में कि फॉर्म निकलने की डेट कब है, और वो है 23/3/2022। मतलब क्या कि आप इसको ये समझिए कि 23 मार्च 2022 को फॉर्म निकले हैं और आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं ना, वो 25 तारीख को रिकॉर्ड कर रहा हूं। अभी मतलब यदि बात करें ना privateuniversity की, ज़्यादातर होती हैं 15-20 दिन इनकी एक वैलिडिटी होती है, मतलब क्या है कि 15-20 दिन तक आप अप्लाई कर सकते हैं। परंतु बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिनके अंदर लास्ट डेट होती ही नहीं है, और ऐसी एक यूनिवर्सिटी ये भी है Symbiosis, इसने ना लास्ट डेट मेंशन ही नहीं की है, मतलब सिर्फ ओपनिंग डेट की है कि हमने मतलब इसके बारे में जो एप्लीकेशन मांगे हैं वो मांगे हैं 23/3/2022 को, और इसके बाद कोई भी डिस्कशन ये नहीं है कि लास्ट डेट क्या है, कब तक आपको अप्लाई करना है। यानी कि आप ये समझ लीजिए जब तक आपकी मर्जी आए आप अप्लाई कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी आपको चाहेगी तो बुला सकती है। और आप मेंशन अपने फॉर्म में ये भी कर दें कि हमें कौन से कैंपस के अंदर जॉब चाहिए, किसी भी कैंपस के अंदर आपको बुलाया जा सकता है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, पर्टिकुलरली आप इस बात पे ध्यान दें, आप अपना इंस्टीट्यूट मेंशन कर दें जो आपके नज़दीक हो, और लास्ट डेट तो मेंशन यहाँ पे है ही नहीं। इसके साथ में लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे लिंक से मेरा मतलब इससे है कि जो आपका यूआरएल है, यानी कि साइट पे जो आप जाना चाहेंगे, जहाँ पे विजिट करना चाहेंगे, वो आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे मिल जाएगा।
अब बात करते हैं दूसरी यूनिवर्सिटी की, और दूसरी यूनिवर्सिटी यहाँ पे है SRM Andhra Pradesh. SRM और आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के अंदर ये है। पर्टिकुलरली इसकी भी बात करें तो इसकी ओपनिंग डेट है, लास्ट डेट इसकी मेंशन नहीं है। अब SRM university कैसी है, देखिए मैंने इसके बारे में ज़्यादा सर्च नहीं किया है और ना ही यहाँ पे विजिट किया है कि आंध्र प्रदेश मेरे से, मैं हरियाणा के अंदर रहता हूँ, बहुत दूर है, तो मुझे इसके बारे में ज़्यादा सी इन्फॉर्मेशन नहीं है, परंतु फिर भी इसके अंदर वैकेंसी ज़रूर मांगी है। और यहाँ पे आप देखिए इसकी ओपनिंग डेट मेंशन कर रखी है और वो है 20 मार्च 2022, 20 मार्च 2022। आप ये समझिए कि यहाँ पे ओपनिंग डेट मेंशन कर रखी है, तो आप जब फॉर्म अप्लाई करना चाहें तब आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में है थर्ड यूनिवर्सिटी और वो है AKS University Satna, AKS University, और इसकी लोकेशन कहाँ है? सतना के अंदर। और यदि आपको पता है कि सतना कहाँ लोकेटेड है तो बहुत अच्छी बात है, यदि आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि मध्य प्रदेश के अंदर सतना लोकेटेड है। तो मध्य प्रदेश की यूनिवर्सिटी है, privateuniversity है, यहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ भी आपको ओपनिंग डेट मिलेगी, यानी कि लास्ट डेट मेंशन नहीं कर रखी है, और ओपनिंग डेट है इसमें 22 मार्च 2022, तो यानी कि 22 तारीख को यहाँ पे ओपनिंग डेट हुई थी। और इसके बाद में मतलब लास्ट डेट पता नहीं क्यों नहीं मेंशन करते हैं, और हो सकता है इनका भी कोई रीजन पर्टिकुलरली हो। ये रीजन होता है कि ये यूनिवर्सिटी है ना, मतलब कई बार ना मैंने ऐसा सुना है कि प्राइवेट जितनी भी फर्म होती हैं उनके अंदर जो फैकल्टी जिस लेवल के उनको चाहिए वो नहीं मिल पाती है, जिससे उनको समस्या ये रहती है कि यदि वो बाउंड कर देते हैं ना लास्ट डेट क्या है, तो फिर जो एप्लीकेशन मिलने की उनको, यानी कि जितने एप्लीकेशन जितना डेटा उनके पास होना चाहिए वो प्रॉपर डेटा नहीं हो पाता है। तो वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी रखते हैं इसमें कि लास्ट डेट मेंशन ना करके कि पूरा मंथ दो मंथ के अंदर लोग अप्लाई कर दें। तो तीन यूनिवर्सिटी मैंने मेंशन कर दी। अब चलते हैं दोस्तों फोर्थ यूनिवर्सिटी पे, और ये है Manipal University. अब Manipal University के बारे में आप जानते हैं या नहीं मुझे नहीं पता, परंतु ये मणिपुर के अंदर नहीं है। तो सबसे पहली बात है ये मणिपुर के अंदर नहीं है, ये है जयपुर के अंदर, Manipal University Jaipur. तो privateuniversity है, और Manipal University की भी ओपनिंग डेट हमारे सामने है, इसकी लास्ट डेट हमारे सामने नहीं है। तो ओपनिंग डेट है इसकी 16 मार्च 2022। तो Manipal University के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं जो पांचवी यूनिवर्सिटी है और उसका नाम है MIT World Peace University. MIT World Peace University इसका नाम है, और ये लोकेटेड है पुणे के अंदर। यहाँ पे एक खास बात यह है कि इसकी लास्ट डेट मेंशन कर रखी है, और लास्ट डेट यहाँ पे जो मेंशन की गई है वो कर रखी है 31 मार्च, यानी कि आपको अप्लाई करना होगा यहाँ पे 31 मार्च 2022 तक। तो इसके अंदर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली यूनिवर्सिटी पे चलते हैं जो छठे नंबर पे है, और वो है Nirma university.
ये कहाँ पे लोकेटेड है? अहमदाबाद के अंदर, जो अहमदाबाद गुजरात के अंदर है उसके अंदर ये लोकेटेड है। हाँ, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Nirma powder, washing powder Nirma, बचपन में बहुत ऐड देखी है इसकी, और उससे इसका रिलेशन है कि नहीं मुझे नहीं पता, परंतु ये Nirma यूनिवर्सिटी है अहमदाबाद के अंदर। यहाँ पे भी ओपनिंग डेट मेंशन कर रखी है, लास्ट डेट मेंशन नहीं है, और ओपनिंग डेट है यहाँ पे 16 मार्च 2022। इसके बाद में अगली यूनिवर्सिटी पे चलते हैं और वो है सातवें नंबर पे Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya Indore, सातवें नंबर पे, और इसका नाम है Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya Indore. और यहाँ पे ना लास्ट डेट मेंशन कर रखी है, लास्ट डेट मेंशन कर रखी है। यदि मैं इसको शॉर्ट में लिखूं तो श्री वैष्णव विद्यालय और विश्वविद्यालय Indore के अंदर ये लोकेटेड है। यहाँ पे लास्ट डेट जो मेंशन कर रखी है वो मेंशन कर रखी है 26 मार्च 2022, और मैं 25 को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, परंतु इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि आप अप्लाई जरूर कर दें, जैसे मैं बात कर रहा था। अब चलते हैं नेक्स्ट यूनिवर्सिटी पे, और वो हमारे सामने आठवीं यूनिवर्सिटी, आठवीं यूनिवर्सिटी का नाम है M N M I M S, और इसका पूरा नाम क्या है ये तो मुझे भी नहीं पता। डीम्ड यूनिवर्सिटी है ये। इसके छह कैंपस हैं और इसका एक कैंपस मुंबई के अंदर, सिरपुर के अंदर, बेंगलोर, हैदराबाद, Indore, नई मुंबई, धुले और चंडीगढ़ के अंदर इसके कैंपस हैं। इसकी भी ओपनिंग डेट हमारे सामने है 8 मार्च, इसकी ओपनिंग डेट है। मतलब लास्ट डेट इसकी मेंशन नहीं कर रखी तो हम ये बता ही नहीं सकते कि लास्ट डेट कब है। फ्लेक्सिबिलिटी है, आप यहाँ पे अप्लाई जरूर कर दें। नौवें नंबर की जो यूनिवर्सिटी है हमारे सामने वो है S R M institute science and technology. S R M institute है साइंस एंड टेक्नोलॉजी त्रिची के अंदर। अब ये ट्रिची है, त्रिची है, जो भी है, परंतु ये लोकेटेड है तमिलनाडु के अंदर, और तमिलनाडु के अंदर इसकी जो ओपनिंग डेट है वो है पाँच मार्च, पाँच मार्च 2022। इसकी भी लास्ट डेट मेंशन नहीं है, तो हमारे सामने सिर्फ इसकी ओपनिंग डेट है, तो एक महीना तक आप अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट यूनिवर्सिटी पे चलते हैं, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है दसवीं यूनिवर्सिटी और उसका नाम है Ganpat University गुजरात। गणपत, और ये है Ganpat University और लोकेटेड है गुजरात के अंदर। इसकी लास्ट डेट मेंशन है और लास्ट डेट है इसकी 4 अप्रैल 2022 को, यानी कि 4 अप्रैल तक आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी 10 यूनिवर्सिटी जो मैं आपको बताना चाहता था, privateuniversity हैं और privateuniversity के अंदर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात होती है कि गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट, उससे फर्क नहीं पड़ता, आपके पास जॉब होनी चाहिए। तो जॉब के लिए आप यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। कुछ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर से बड़ी अच्छी हैं, वर्ल्ड रैंकिंग के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आप अप्लाई कीजिएगा, रोजगार पाइएगा। जब आपको मौका मिले स्विच आप कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन चांस ये रहेगा। दोस्तों किस प्रकार का आपको वीडियो लगा आप comment सेक्शन के अंदर बताइएगा। कोई आपको किसी भी प्रकार की मैं क्या हेल्प आपकी कर सकता हूँ वो भी आप comment सेक्शन के अंदर बता सकते हैं।
इन सब यूनिवर्सिटीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप सीधे जाके इसके यूआरएल पे पहुंच सकते हैं, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूं ये आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक दीजिएगा इजाजत। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप मत भूलिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।